Power point में line animation लगाने के लिए कुछ इस तरीके से, ये स्लो स्पीड में है, ये फास्ट स्पीड में है, ये हम देखेंगे कैसे बनाना है। नेक्स्ट है, अगर आप कोई ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन कर रहे हैं, कोई presentation देना चाह रहे हैं, उसमें फ़्लो दिखाना चाहते हैं कुछ इस तरीके से, ये भी हम देखेंगे कैसे बनेगा। और अगर कोई टेक्स्ट है उस पर आप अंडरलाइन करना चाहते हैं कुछ इस तरीके से, तो वो भी हम देखेंगे आगे के वीडियो में। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं सिंपल लाइन ड्रॉ करके। इंसर्ट में जाएंगे और शेप में जाएंगे, एक लाइन सिलेक्ट करेंगे और यहाँ ड्रॉ करेंगे। इस पर आप डबल क्लिक करके यहाँ से आप कलर भी चेंज कर सकते हैं। शेप आउटलाइन में जाके इसको, इसकी विड्थ जिसे वेट कहते हैं, ये भी आप बढ़ा सकते हैं। और शेप आउटलाइन में इसे आप डॉटेड या डैश्ड बना सकते हैं। तो हम यहाँ डैश्ड बना लेते हैं। लाइन हमारी तैयार है। हम इसे कॉपी करके पेस्ट भी कर लेंगे जहाँ आपको मल्टीपल टाइम्स इसे यूज़ करना है। रिसाइज कर लेते हैं। अब हम एनिमेशन लगाते हैं। इसके लिए हम ने इस डैश लाइन को सिलेक्ट किया, एनिमेशन में गए, कस्टम एनिमेशन में जाते हैं। यहाँ पे ऐड इफेक्ट में जाना है, फिर entrance में जाके wipe को सिलेक्ट करना है। अगर wipe यहाँ अवेलेबल नहीं है तो आप मोर इफेक्ट्स में जाके यहाँ पे wipe को सिलेक्ट कीजिए। यहाँ 1 आ गया, इसका मतलब ये है कि कोई इफेक्ट अप्लाइड है। इसके बाद हम यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे फ्रॉम लेफ़्ट टू राइट, तो ये मूवमेंट इसका लेफ़्ट टू राइट होगा। दूसरे डैश लाइन को भी हम सिमिलरली इसी तरीके से करने वाले हैं। entrance में जाके wipe को सिलेक्ट करेंगे और फ्रॉम लेफ़्ट टू राइट। किसी को भी हम स्लो या फास्ट कर सकते हैं। ये वेरी फास्ट सिलेक्टेड है, हम इसको वेरी स्लो भी कर सकते हैं, तो ये बहुत ही स्लोली इसका मूवमेंट होगा। तो इसे हम चेक करते हैं एक बार। ये स्लो मूवमेंट के साथ एनिमेशन हो रहा है और दूसरा वेरी फास्ट। नेक्स्ट है, अगर आप किसी फ्लो चार्ट का या किसी भी ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन कर रहे हैं तो इस पर आप कोई भी तरह का एरो लगा सकते हैं। हम इधर इसे सिलेक्ट करेंगे, इंसर्ट में जाके कोई भी आप शेप सिलेक्ट कर सकते हैं। हम यहाँ ये वाली शेप ले रहे हैं। इसी शेप को आप कॉपी करके मल्टीपल टाइम्स पेस्ट कर सकते हैं। यहाँ पे आप इसे रोटेट कर लीजिए।
फिर रिसाइज कर लेंगे। अगेन कॉपी करके इसको रोटेट कर लेते हैं, अगेन रिसाइज कर लेते हैं इस तरीके से, और इसको भी रोटेट कर लेते हैं, इसको भी रिसाइज कर लेते हैं। अब हमें एनिमेशन अप्लाई करना है इसमें। इनका कलर भी आप चेंज कर सकते हैं, चारों को एक साथ सेलेक्ट करके इस पर डबल क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप इसमें कोई भी कलर अप्लाई कर सकते हैं। अब हम इसमें एनिमेशन लगाएंगे, तो एक को हमने सेलेक्ट किया, सबसे पहले हम जिसे चाहते हैं उसको सेलेक्ट करेंगे, फिर ऐड इफेक्ट करेंगे, entrance में जाके wipe और from left to right, direction from left to right. Next को सिलेक्ट करेंगे, entrance पे जाएंगे, wipe करेंगे और from top to bottom. Next को सिलेक्ट करेंगे, wipe करेंगे and then from right to left. Next को सिलेक्ट करेंगे, wipe करेंगे एंड ये तो by default bottom to up है। तो इसको चेक करेंगे, परफेक्टली वर्क कर रहा है। नेक्स्ट हम देखेंगे टेक्स्ट को अगर हम अंडरलाइन करना चाहते हैं तो हम इंसर्ट में जाएंगे, एक लाइन ड्रॉ करेंगे। लाइन ड्रॉ करने के बाद हम इसे इफेक्ट देंगे, wipe करेंगे, इसको हम कलर भी चेंज कर सकते हैं।
और वेट भी बढ़ा सकते हैं। इसका मूवमेंट करेंगे हम फ्रॉम लेफ्ट टू राइट और इस तरीके से ये वर्क करेगा। तो आप किसी भी तरह की creativity कर सकते हैं, प्रोसेस यही रहेगा और आप के अपने presentation को बेहतर प्रेजेंट कर पाएंगे। आप सब्सक्राइब कर सकते हैं इसी तरह के वीडियोस को देखने के लिए।